नमस्कार दोस्तों, Aquarium Tips in Hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं चंदन कुमार। दोस्तों आज हम बात करेंगे discus fish का प्राइस के बारे में। दोस्तों ये एक बहुत सारा कन्फ्यूजन है discus fish का प्राइस के लेकर। तो मैं जहाँ पे रहता हूँ दोस्तों वहाँ का जो प्राइस है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, और यहाँ पे अलग अलग जो सिटीज़ है हमारे, तो उनका जो आसपास का सिटीज़ है वहाँ का भी प्राइस मैं आपको बताने वाला हूँ। और मैं रहता हूँ उड़ीसा में, और उड़ीसा में क्या होता है, कोलकाता हमारा पास पड़ता है। तो कोलकाता का एक मार्केट है दोस्तों, गलीफ स्ट्रीट करके। तो वो जो मार्केट है सुबह चार बजे से लेकर दिन के बारह बजे तक खुलता है और ओनली संडे को ही खुलता है। वो मार्केट का जो प्राइस है दोस्तों वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। और हमने ऐसे बहुत सारे जो कि अलग अलग स्टेट में, लाइक आपका Mumbai हो गया, दिल्ली हो गया, गुजरात हो गया, तमिलनाडु हो गया, तो वहाँ पे हमने ऐसे aquarium शॉप में कॉल करके लमसम जो मतलब एवरेज प्राइस जो है वो निकाले हैं, वो भी मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। और दोस्तों आप कहाँ से हैं आप हमें कमेंट करके बताइए आपका लोकेशन का नाम और वहाँ पे जो discus fish का प्राइस चल रहा है वो भी बताइए। तो वहाँ पे हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको पता लग जाएगा कि यहाँ पे एग्जैक्टली प्राइस जो है क्या चल रहा है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं मेरे यहाँ का प्राइस क्या चल रहा है। दोस्तों मैं रहता हूँ उड़ीसा में और भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर का जो प्राइस है दोस्तों वो आपका तीन सौ रुपये से जो पीस है, तीन सौ रुपये से पीस लेकर पंद्रह सौ रुपये तक का पीस जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, आपका aquarium का जो शॉप है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका aquarium का aquarium शॉप में कौन सा फिशेस है, कितना बड़ा साइज़ है, और तो मतलब आपका रोज़ का आप मतलब जिस aquarium से मतलब हमेशा जो फिशेस लाते हैं तो वहाँ पे आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट्स मिल जाएगा। लेकिन जो नॉर्मल फिशेस का प्राइस होता है, जो पेयर होता है, वो पाँच सौ रुपये से मिनिमम जो है वो स्टार्ट होता है और तीन हज़ार तक का जो पेयर है वो मिलता है। कितने बड़े फिशेस का, जो कि दो इंची का fish होता है। लेकिन उससे बड़ा fish आप लेंगे तो प्राइस उसके ऊपर से मतलब चला जाएगा आपका दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, मतलब एक एक फिशेस का। और एक एक fish का भी होता है, जैसे बहुत सारे अलग अलग वेराइटीज़ होते हैं। नॉर्मली हमें देखने को मिलता है क्या, डिस्कस का रेड होता है, येलो होता है, है ना, ब्लू होता है, बहुत सारे डिस्कस आते हैं दोस्तों। डिस्कस का जो वैरायटी है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। जैसे आपका रेड पांडा आता है, स्नो वाइट आता है, ठीक है, स्नो लियोपर्ड आता है, येलो क्रिस्टल आता है, गोल्डन आपका चक्करबार्ड आता है, रेड कवर आता है, बहुत सारा डिस्कस आता है दोस्तों। अलग अलग डिस्कस का अलग अलग रेट है और आपका वहाँ पे क्या रेट चल रहा है हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक बटन जरूर दबा दीजिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।